टीजीटी और पीजीटी में पूछे गए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस बताएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक जलीय जाति है? ऐसी जाति का नाम बताना है जो जल में पाई जाती है। टीजीटी 2005 में पूछा गया, फिर 2010 में पूछा गया, फिर 2013 में पूछा गया। तीन बार टीजीटी में ये प्रश्न पूछा गया है और एक बार पीजीटी 2010 में पूछा गया था। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताया गया है कि कौन एक जलीय जाति है, तो आंसर होगा इसका डी, रिक्सिया फ्लूटेंस। रिक्सिया फ्लूटेंस एक जलीय जाति होती है। ये देखिए जो चित्र हम दिखा रहे हैं ये चित्र रिक्सिया फ्लूटेंस का है। रिक्सिया फ्लूटेंस ये एक जलीय एक्वाटिक ब्रायोफाइटा है, जलीय या एक्वाटिक ब्रायोफाइटा है और यह तालाबों झीलों में तैरते हुए पाई जाती है, तालाबों अथवा झीलों में तैरती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ब्रायोलॉजी का पिता कौन समझा जाता है? भारतीय ब्रायोलॉजी का पिता S R Kashyap, Ram Udar, P N Mehra, K C Mehta. PGT 2013 में प्रश्न पूछा गया था ये, भारतीय ब्रायोलॉजी के पिता कौन समझे जाते हैं? आंसर होगा पहला, एस आर कश्यप। ये जो मैं चित्र दिखा रहा हूं ये भारतीय ब्रायोलॉजी के पिता हैं S R Kashyap. Professor Shivram Kashyap इनका पूरा नाम है। ये भारतीय ब्रायोलॉजी के पिता या कह लीजिए कि फादर ऑफ इंडियन ब्रायोलॉजी माना जाता है और इनका जन्म 6 नवंबर 1882 को झेलम पंजाब में हुआ था। यानी पंजाब के झेलम में ये 6 नवंबर 1882 को पैदा हुए थे। किसके यहाँ? तो एक साहसी सैनिक परिवार में इनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोफेसर एस आर कश्यप थे क्या थे? कवक विज्ञानी, ब्रायोविज्ञ, जीवाश्म विज्ञानी, शैवाल विज्ञानी। तो अभी मैंने आप लोगों को बताया कि प्रोफेसर एस आर कश्यप को इंडियन ब्रायोलॉजी के पिता कहा जाता है या फादर ऑफ इंडियन ब्रायोलॉजी माना जाता है, यानी ब्रायोविज्ञ कहा जाएगा। तो इसका ऑप्शन सही होगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रायोफाइट्स हैं जलीय, स्थलीय, उभयचर, इनमें से कोई नहीं। ब्रायोफाइट्स हैं, ये टीजीटी 2009 में प्रश्न पूछा गया था कि ब्रायोफाइट्स क्या हैं। आंसर सही होगा सी, ब्रायोफाइट्स उभयचर होते हैं। बता दें कि ब्रायोफाइट्स पौधों को उभयचर माना गया है। जितने भी ब्रायोफाइट्स पौधे होते हैं वे सभी उभयचर माने गए हैं और इन्हें पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। पादप जगत का उभयचर। इन पौधों को अपना जीवन चक्र पूरा करने के लिए जल और स्थल दोनों माध्यमों की आवश्यकता होती है, इसीलिए इनको क्या कहा जाता है? उभयचर कहा जाता है, क्योंकि ये जल में भी रहते हैं और स्थल में भी रहते हैं। यानी अपना पूरा जीवन चक्र पूरा जब करते हैं तो जल और स्थल दोनों की जरूरत पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रायोफाइट्स इस नाम से भी जाने जाते हैं, यानी ब्रायोफाइट्स को और किस नाम से जाना जाता है? इनमें से चार ऑप्शन दिए गए हैं। टीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा सी, पादप जगत के उभयचर। ब्रायोफाइट्स को पादप जगत के उभयचर भी कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादप जगत के उभयचर हैं कौन होंगे? आप सभी लोग जान गए होंगे आंसर कि पादप जगत के उभयचर कौन होंगे, तो ब्रायोफाइट्स होंगे। ये क्वेश्चन पीजीटी 2010 में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विशालतम ब्रायोफाइटा हैं। विशालतम सबसे बड़े ब्रायोफाइटा कौन से होंगे? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था ये कि विशालतम ब्रायोफाइटा कौन है, तो इसका आंसर सही होगा बी, डाओसोनिया। डाओसोनिया एक विशालतम या कह लीजिए बिगेस्ट ब्रायोफाइट्स हैं और इनकी ऊंचाई 70 सेंटीमीटर तक होती है। अधिकांश ब्रायोफाइटा छोटी साइज के होते हैं, लेकिन ये 70 सेंटीमीटर तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुकोशिकीय तिरछे पटयुक्त मूलाभास पाए जाते हैं। बहुकोशिकीय तिरछे पटयुक्त मूलाभास किसमें पाए जाते हैं? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा बी, फ्यूनेरिया में बहुकोशिकीय तिरछे पटयुक्त मूलाभास पाए जाते हैं। और बता दें कि मूलाभास जड़ के समान संरचनाएं होती हैं। जो मूलाभास हैं ये जड़ के समान संरचनाएं होती हैं जो पौधे को भूमि में स्थिर करती हैं और खनिज व जल लवणों का अवशोषण करती हैं, यानी पौधों को भूमि में जमाए रखती हैं और साथ ही साथ जमीन से या कहीं मिट्टी से खनिज लवणों का और जल का अवशोषण भी करती रहती हैं। इन्हें ही क्या कहा जाता है? पटयुक्त मूलाभास कहा जाता है। बहुकोशिकीय तिरछे पटयुक्त मूलाभास किसमें पाए जाते हैं? फ्यूनेरिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन एक लिंगाश्रयी जाति है? एक लिंगाश्रयी जाति का नाम बताना है। टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा डी, आर हिमालयंसिस। आंसर क्या है? डी आर हिमालयंसिस। बता दें कि आर हिमालयंसिस एक लिंगाश्रयी जाति है और इसमें नर तथा मादा जनन अंग अलग अलग थैलस पर उत्पन्न होते हैं। एक लिंगाश्रयी है इसलिए नर अलग और मादा अलग थैलस पर उत्पन्न होते हैं। अगर द्विलिंगाश्रयी होता तो एक ही में हो जाते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूनेरिया के परिमुख दांत होते हैं। ये क्वेश्चन टीजीटी 2013 में पूछा गया था। फ्यूनेरिया के परिमुख दांत किस प्रकार के होते हैं बताना है। तो आंसर से होगा इसमें पहला आर्थोडोंटस प्रकार के होते हैं। बता दें कि परिमुख दांत मॉसेस में पाए जाते हैं। जो मॉसेस होते हैं मॉस में परिमुख दांत पाए जाते हैं और ये बीजाणु विसर्जन में सहायता करते हैं, बीजाणुओं को बाहर निकालने में सहायता करते हैं, हेल्प करते हैं। फ्यूनेरिया में परिमुख दांत ऑर्थोडोंटस प्रकार के होते हैं। ये जो हम चित्र दिखा रहे हैं ये फ्यूनेरिया का चित्र है, फ्यूनेरिया का एक चित्र है। और जो फ्यूनेरिया होते हैं इसमें परिमुख दांत ऑर्थोडोंटस प्रकार के होते हैं, अभी मैंने आपको बताया। और फ्यूनेरिया के संपुटिका में परिमुख दांत की संख्या 32 होती है। अगर ये क्वेश्चन कभी पूछा जाए तो बताएंगे जो फ्यूनेरिया की संपुटिका होती है उसमें परिमुख दांत कितने होते हैं? 32 होते हैं, जो 16-16 के दो कतारों में होते हैं। कतारें कितने? दो, 16-16 की कतारें पाई जाती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूनेरिया के संपुटिका में प्रमुख दांतों की संख्या है कितनी होती है? टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, आठ, सोलह, बत्तीस, चौसठ। फ्यूनेरिया के संपुटिका में प्रमुख दांतों की संख्या अभी मैंने आपको बताई कितनी होगी, बत्तीस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसमें मुख्यतः प्रमुख दांत पाए जाते हैं? ऐसा कौन सा इसमें से है जिसमें प्रमुख दांत पाए जाते हैं? टीजीटी 2013 में प्रश्न पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा मॉसेस। मॉसेस में प्रमुख दांत पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पौधों के समूह में मुख्यतः अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाया जाता है? ऐसा पौधों का कौन सा समूह है जिसमें अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाया जाता है? पीजीटी 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, ब्रायोफाइट्स में अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाया जाता है। बता दें कि ब्रायोफाइटा जो समूह है, इस समूह के सदस्यों के जीवन चक्र में या कह लीजिए कि लाइफ साइकिल में दो सुस्पष्ट प्रवस्थाएं होती हैं, यानी इनका जीवन चक्र दो प्रवस्थाओं में पूरा होता है, जो एक दूसरे से आकारकीय लक्षणों या कह लीजिए कि मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स में बिल्कुल भिन्न होते हैं, बिल्कुल अलग होते हैं दोनों प्रवस्थाएं। और इनमें से एक पीढ़ी जिसे युग्मकोद्भिद कहते हैं, एक पीढ़ी को युग्मकोद्भिद कहा जाता है, जो अगुणित होता है और इनसे युग्मक का निर्माण होता है। जो अगुणित होता है उसी से युग्मक का निर्माण होता है या गैमेट्स का निर्माण होता है, और युग्मकों के आपस में मिलने से द्विगुणित युग्मनज या जायगोट का निर्माण हो जाता है। अब इसकी दूसरी पीढ़ी अर्थात बीजाणुद्भिद पीढ़ी कहलाती है या सेप्रोफिटिक पीढ़ी कहलाती है, जो दूसरी पीढ़ी होती है। और इस प्रकार से ब्रायोफाइट्स जो होता है ये अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन प्रदर्शित करते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्सिया और मार्केंसिया पौधे के किस समूह में आते हैं? Bryophyta, pteridophyta, gymnosperm, angiosperm. PGT 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था कि रिक्सिया और मार्केंसिया पौधे किस समूह में आते हैं, तो इसका आंसर होगा ये दोनों पौधे ब्रायोफाइटा समूह में आते हैं। आंसर से होगा ए। बता दें कि रिक्सिया और मार्केंसिया ये ब्रायोफाइटा के समूह के अंतर्गत आते हैं और इनकी ये जो युग्मकोद्भिद या कह लीजिए गैमेटोफाइट प्रावस्था होती है ये अधिक सुस्पष्ट, दीर्घकालीन, मुक्तशाखित एवं हरित होती है, जबकि जो बीजाणुद्भिद प्रावस्था होती है ये पूर्ण रूप से युग्मकोद्भिद पर आश्रित होती है, वह अल्पजीवी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिक्सिया के पुमण हैं, तो ये क्वेश्चन टीजीटी 2010 में पूछा गया था, रिक्सिया के पुमण कौन होंगे? आंसर से होगा बी, द्विकशाभिकी। द्विकशाभिकीय पुमण होते हैं। रिक्सिया के जो पुमण होते हैं वे द्विकशाभिकी या बाइफ्लैजिलेट होते हैं और ये मुड़े हुए तथा लंबे आकार के होते हैं, मुड़े हुए होते हैं और लंबे आकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रायोफाइट्स को शैवाल से पृथक किया जा सकता है क्योंकि, यानी शैवालों से किस लिए पृथक किया जा सकता है? तो ये पीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा सी, इनमें आर्चिगोनियम के बाहर बंध कोशिकाएं होती हैं। इनमें जो आर्किगोनियम होती है उसके बाहर क्या होती हैं, बंध कोशिकाएं पाई जाती हैं। इसीलिए ब्रायोफाइट्स को शैवालों से पृथक किया गया है। बताते चलें कि आर्चिगोनियम मादा जनन अंग होते हैं। ये क्या हैं? मादा जनन अंग होते हैं। और जो शैवाल होते हैं, शैवालों में जनन अंगों के बाहर बंध खोल नहीं होती है, इसीलिए ब्रायोफाइटों को शैवाल से पृथक किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रायोफाइटा में बीजाणुद्भिद अवस्था होती है। यह क्वेश्चन टीजीटी 2011 में पूछा गया था कि ब्रायोफाइटा में बीजाणुद्भिद अवस्था होती है कैसी? आंसर सही होगा इसमें बी, हमेशा डिप्लॉयड होती है। यानी ब्रायोफाइटा में जो बीजाणुद्भिद अवस्था है वो हमेशा डिप्लॉयड होती है। और युग्मकोद्भिद अवस्था एक अगुणित अवस्था है जिसकी अंतिम कोशिका युग्मक होती है। अगुणित अवस्था है और अंतिम कोशिका क्या? युग्मक होती है। अगुणित युग्मकों के मिलने से जायगोट का निर्माण होता है। अभी मैंने बताया था आपको, जब अगुणित युग्मक मिलते हैं आपस में तो जायगोट का निर्माण होता है जो कि द्विगुणित बन जाता है। जैसे ही जायगोट बना तो वो द्विगुणित हो जाता है और यही बीजाणुद्भिद अवस्था की प्रथम कोशिका होती है। जब द्विगुणित बनता है उसे ही बीजाणुद्भिद अवस्था की प्रथम कोशिका कहा जाता है। तो ब्रायोफाइटा में युग्मकोद्भिद मुख्य पौधा होता है जिसे बीजाणुद्भिद संलग्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रायोफाइटा के युग्मकोद्भिद अवस्था की अंतिम कोशिका है युग्मक, बीजाणु, इलेटर, युग्मनज। ब्रायोफाइटा के युग्मकोद्भिद अवस्था की अंतिम कोशिका है। आप लोगों को पता चल गया होगा, अभी मैंने बताया आप लोगों को कि युग्मक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक ह्रासित युग्मकोद्भिद अवस्था दिखाई देती है। सर्वाधिक ह्रासित युग्मकोद्भिद अवस्था किसमें दिखाई देती है? टीजीटी 2011 में प्रश्न पूछा गया था, तो इसका आंसर होगा डी, एंजियोस्पर्म में। बता दें कि इसमें सर्वाधिक ह्रासित युग्मकोद्भिद अवस्था एंजियोस्पर्म में दिखाई देती है। और इसके विपरीत अगर देखा जाए जो ब्रायोफाइटा है, ब्रायोफाइटा में युग्मकोद्भिद का मुख्य पौधा होता है और इसमें यह अवस्था स्वतंत्र, हरी, शाखित और दीर्घकालिक होती है, जबकि उसमें ह्रासित होती है, कम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूनेरिया में गोपक का निर्माण होता है। पुंधानी द्वारा, स्तंभिका द्वारा, संपुटिका द्वारा, स्त्रीधानी द्वारा। फ्यूनेरिया में गोपक का निर्माण कहाँ होता है, किसके द्वारा होता है? टीजीटी 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, इसका आंसर होगा डी, फ्यूनेरिया में गोपक का निर्माण स्त्रीधानी के द्वारा होता है। आपको बताते चलें कि फ्यूनेरिया में निषेचन के बाद जो स्पोरोफाइट बनते हैं या कह लीजिए कि युग्मकोद्भिद का निर्माण होता है उसे स्पोरोगोनियम कहा जाता है। और तरुण अवस्था में इसके ऊपर एक आवरण बन जाता है, उसी आवरण को गोपक कहा जाता है, गोपक। और इसका निर्माण स्त्रीधानी के वेंटर भाग में होता है। गोपक का निर्माण कहाँ? स्त्रीधानी के वेंटर भाग में होता है, इसीलिए गोपक एक अगुणित संरचना होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूनेरिया का कौन सा भाग अगुणित है?
टीजीटी 2010 में क्वेश्चन पूछा गया था, कौन सा भाग अगुणित होता है? तो गोपक भाग जो होता है ये अगुणित होता है और इसका निर्माण कहाँ होता है? स्त्रीधानी के वेंटर भाग में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉस स्पोरोफाइट का कैलिप्ट्रा गोपक होता है। कैलिप्ट्रा या गोपक कौन सा होता है? इसका आंसर होगा पहला, अगुणित होता है। पीजीटी 2003 में क्वेश्चन ये पूछा गया था। तो मास स्पोरोफाइट का गोपक क्या होगा? अगुणित होता है।